हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel FiLmY ReAcTiON में। तो कैसे आप सब, उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। मैं बिल्कुल अच्छी हूँ आप लोगों की दुआ से। तो दोस्तों आज जिस वीडियो का मैं reaction लेके आई हूँ वो है पवन भैया की वीडियो, जिसका वीडियो का टाइटल है Pawan Singh दुःखी मन से चुनाव हारने के बाद बोले, Pawan Singh Karakat Bihar Chunav चर्चा। तो देखते हैं हम कि क्या ही बात हुई है और क्या पवन भैया बोले। वैसे पवन भैया ये बोल रहे हैं कि मैं हार गया हूँ, कोई बात नहीं, लेकिन हौसला नहीं हारा हूँ। वो ऑब्वियसली यार सबको बुरा लगता है, इतनी मेहनत करते हैं, इतनी हमारे अंदर भावना है कि हम सेवा करेंगे, लोगों को मौका देना चाहिए था, मौका नहीं दिया तो बुरा लगता है। डैम श्योर इसमें चाहे कोई कितना ही दिखाए कि हमें बुरा नहीं लग रहा है, लेकिन वो इतने भी डिमोटिवेट नहीं हुए हैं कि वो मतलब बहुत ही गंदे डिप्रेशन में पहुंचे। वो इतना भी यार, वो शेर हैं, शेर हैं वो, उनके लिए मुझे लग रहा है कि और कोई दूसरी बात बोलना चाहिए। शेर है, निकल जाएंगे इस टाइम से भी। बुरा लगता है थोड़ा टाइम के लिए, अपने आप को टाइम देंगे, फैमिली टाइम देंगे, दोस्तों को टाइम देंगे, तो वो निकल जाएंगे इस चीज़ के लिए। फिर आगे उन्होंने कुछ और प्लान कर ही लिया होगा और कर भी लेना चाहिए अगर अभी तक नहीं किया तो। हम पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद इसके बारे में बात करेंगे।
नमस्कार दोस्तों, Bhojpuri इंडस्ट्री में पावर स्टार कहे जाने वाले Pawan Singh Karakat से हार चुके हैं, ये तो आप सभी को पता है। लेकिन हारने के बाद Pawan Singh का पहला reaction आया है जो कि आप सभी को सुनना चाहिए। Pawan Singh हार के बाद एक सोशल मीडिया पे पोस्ट करते हैं और लिखते हैं कि हार तो क्षणिक है, हौसला निरंतर रहना चाहिए। हम तो वो हैं जो विजय पर गर्व नहीं करते तथा हार पर खेद और शोक नहीं करते। खुशी और गर्व इस बात पर है कि काराकाट की जनता ने मुझे अपना बेटा भाई स्वीकार कर इतना प्यार और दुलार आशीर्वाद दिया, उसके लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद। Pawan Singh ने धन्यवाद किया है काराकाट की जनता का। उन्होंने कहा है कि काराकाट की जनता ने बहुत प्यार दिया और दुलार दिया और यह सच बात है। अगर Pawan Singh को बीजेपी ने टिकट दे दिया होता और काराकाट से उम्मीदवार Pawan Singh होते बीजेपी की तरफ से, तो उन्हें कोई हरा नहीं सकता था, ये सत्य है। अगर उपेंद्र कुशवाहा के सामने नहीं होते तो Pawan Singh ही जीतते, और ये किसी से नहीं छुपा हुआ है।
ये तो है,
लेकिन निर्दलीय लड़ना यह एक बहुत बड़ी बात है। 2,74,023 वोट पाना, वो भी निर्दलीय, यह अपने आप में एक इतिहास है।
बहुत बड़ी बात है।
यकीनन Pawan Singh ने वह माहौल बना दिया था। काराकाट को मैं भी नहीं जानता था, बिहार में रहने वाले लोग जरूर काराकाट को जानते होंगे, लेकिन Pawan Singh ने जब अनाउंसमेंट कर दिया कि मैं काराकाट से चुनाव लड़ रहा हूं, तभी से काराकाट अपने आप पे काराकाट हो गया। ये आप सब जानते हैं कि काराकाट को कितने लोग जानते थे और नहीं जानते थे। काराकाट को लोग अगर जानते हैं तो आज Pawan Singh की वजह से जानते हैं, नहीं तो उपेंद्र कुशवाहा भी काराकाट से लड़ते थे। एक छोटी सी हेडलाइन आती थी कि काराकाट से उपेंद्र कुशवाहा उम्मीदवार हैं, या जीत गए या हार गए, जो भी है। Pawan Singh की बदौलत आज काराकाट का पूरे India में नाम हो रहा है। Pawan Singh भले ही हार गए हैं, लेकिन Pawan Singh हार के भी बाजीगर बन गए हैं। अगर Pawan Singh चाहते हैं कि काराकाट ने उन्हें बेटा बना लिया है, तो अब Pawan Singh को भले ही वो हार गए हैं, लेकिन बेटा बन के ही वहां पे रहना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, मेरी तो यही गुजारिश है Pawan Singh और Pawan Singh के टीम से, भले ही आप हार गए हैं, लेकिन जिन 2,74,023 लोगों ने आपको वोट किया है, बेटा माना है, भाई माना है, दोस्त माना है, उनकी उम्मीदों पे आपको खरा उतरना है और आपको काराकाट छोड़ना नहीं है। काराकाट बिल्कुल नहीं छोड़ना है। इलेक्शन आने वाला है विधानसभा का, आप एमएलए लड़िए, उसके बाद आप फिर से एमपी लड़िए, लगातार कोशिश करते रहिए। जिस तरीके से आपने Bhojpuri इंडस्ट्री में, म्यूजिक इंडस्ट्री में, फिल्म इंडस्ट्री में स्ट्रगल किया और आज पावर स्टार कहे जाते हैं, यकीनन अगर आपने लगातार काराकाट की जनता के साथ कंधे से कंधे मिला के चलते रहे तो आपको कोई भी सांसद या विधायक बनने से नहीं रोक सकता है।
बिल्कुल सही बात है।
बस यही गलती मत करिएगा कि आंख अब बंद कर लीजिए, सोचिए कि अब पांच साल बाद फिर जाएंगे चुनाव में, फिर रैली करेंगे, इससे आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। कोशिश करिए, दो लाख चौहत्तर हजार तेईस लोगों ने आपको आज अपना भाई माना है ना, ऐसा काम करिए वहां जाके, भले ही आपके पास सीट नहीं है, सांसद आप नहीं है, फिर भी उनके लिए कुछ करिए, भले ही पैसे से मत करिए, उनके मुद्दे उठाइए, क्योंकि मीडिया आपकी बात सुनेगा, आपकी बात न्यूज बनेगी, खबर बनेगी। किसी गरीब के साथ गलत हो रहा है, आप वहां पे जाएंगे, आवाज उठाएंगे तो आपके साथ और लोग जुड़ेंगे। आज दो लाख ढाई लाख लोग जुड़ रहे हैं, कल पांच लाख सात लाख आठ लाख जुड़ेंगे और आप जब भी चुनाव लड़ेंगे तो आप ही सांसद या विधायक बनेंगे।
बिल्कुल सही बात।
तो प्लीज मेरी तो यही गुजारिश है, बाकी आपकी मर्जी, आप लोग क्या कहते हैं। जिस काराकाट को कोई नहीं जानता था, Pawan Singh भले ही हार गए, लेकिन फिर भी काराकाट का उन्होंने नाम कर दिया। प्लीज अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं।
मैं इस भाई की बात से बिल्कुल ही सहमत हूँ। मेरी भी यही बात है कि पवन भैया को हार नहीं माननी चाहिए, उनको एक जगह नहीं बैठना चाहिए। और मुझे भी लग रहा है कि वो ऐसा नेचर उनका है नहीं है कि वो बैठ जाएंगे। उनको एमएलए के लिए लड़ना चाहिए और अगर वो एमएलए के लिए नहीं, अभी के लिए नहीं लड़ रहे हैं, अभी तो टाइम भी है, तो उनको क्या करना चाहिए, कुछ काम करना चाहिए। नहीं उनके पास सांसद की सीट है कोई बात नहीं, लेकिन मुद्दे उठाएं, है ना, पब्लिक के लिए आवाज़ उठाएं, सांसद में जाएं, कुछ भी करें किसी भी तरीके से, क्योंकि जो वो बोलते हैं ना वो तो भाई मीडिया में आग की तरह फैल जाता है और ऐसा कोई है नहीं जो उनके आगे कोई टक्कर दे सके या उनके आगे कोई डिबेट कर सके या उनके आगे कोई लड़ सके। उनका नाम ही काफ़ी है। अगर उन्होंने कोई बात बोल दी तो वो होगा ही होगा। लोग उनकी इज्जत भी करते हैं जिस पद पे वो बैठे हैं, लोग जिस पद पे बैठे हैं वो इनकी इज्जत भी करते हैं। तो मेरा भी यही मानना है कि पवन भैया को हार नहीं मानना चाहिए, काराकाट को अभी से ही कुछ करके दिखाना चाहिए। फिजिकली करके दिखाएं, मेंटली करके दिखाएं, इमोशनली करके दिखाएं, फाइनेंशियली करके दिखाएं। जो काम उनसे हो सकता है फाइनेंशियली वो वो काम कर सके, जो मुद्दे वो उठा सकते हैं उनको वो मुद्दे उठाने चाहिए। अरे थोड़ा बहुत काम जिसमें मतलब पैसा लगता है, लोगों के पास पैसा नहीं है, वो उनको काम कर देना चाहिए ताकि लोगों का काम बन जाए, है ना। बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हम कर सकते हैं, तो पवन भैया को वो सब कुछ करने की कोशिश करनी चाहिए। पवन भैया में खुद में बहुत ही ज़्यादा माइंड है, लोग उनके पास जो आसपास हैं वो बहुत ही समझदार लोग हैं, तो वो पवन भैया को ज़रूर अच्छी अच्छी राय देंगे और पवन भैया उनकी राय मान के कुछ ना कुछ तो नेक्स्ट स्टेप उठाएंगे और जो भी वो स्टेप उठाएंगे वो हमें ज़रूर बताएंगे। उनकी ऑफिशियल कॉल हमारे पास ज़रूर आ ही जाएगी। Official call in the sense मेरे पास नहीं आएगी, मतलब वो ऑफिशियली इंटरव्यू कोई दे ही देंगे या कोई तो वीडियो आ ही जाएगी ऑफिशियली जब वो कोई चीज़ अनाउंस करेंगे।
तो मुझे ये वीडियो अच्छी लगी, आप लोग कैसे लगे प्लीज़ मुझे जरूर बताएं और आप लोग भी अपनी राय जरूर कमेंट बॉक्स में आके लिख के दें। इसी के साथ मैं इस video को यहीं पे करती हूँ खत्म। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Tata bye bye.